ओम शांति। आज 1 August 2023, प्यारे बाप दादा के साकार ईश्वरीय मधुर महावाक्य। आज की मुरली के सार में सतगुरु बाबा कहे, माया की पीड़ा से बचने के लिए एक बाप की शरण में आ जाओ। ईश्वर की शरण में आने से 21 जन्मों के लिए माया के बंधनों से छूट जाएंगे। फिर कहा, बाप कहते हैं सिर्फ मुझ बाप को याद करो, मैं आत्मा परमपिता परमात्मा का बच्चा हूँ। बस बाप को याद करते रहो तो तुम्हारे विकर्म विनाश हो जाएंगे। फिर बाबा ने मंदिर लायक पूजनीय बनने के लिए पुरुषार्थ बताया कि माया के भूतों से बचने का पुरुषार्थ करना है, अर्थात अवगुण, विकार, बुराइयों से अपने को बचाने का पुरुषार्थ करना है। बाबा कहे, जब भी किसी में भूत देखो, कोई क्रोध करता है या कोई मोह के वश हो जाता है तो उससे किनारा कर लो। फिर बहुत विशेष बात बताई, कहते बच्चे मैं आया हूँ जो पतित दुखी हो गए हैं उनको सदा सुखी बनाने। इस समय देखो आपस में कितना लड़ते झगड़ते रहते हैं। बाबा कोई ऐसी सृष्टि नहीं रचते, बाबा तो स्वर्ग रचते हैं, स्वर्ग का मालिक बनाते हैं। बाबा तो आते हैं कांटे से कली, कली से फूल बनाने। फिर ऊंच टाइटल देते हुए कहा कि तुम अभी मास्टर ज्ञान सागर बन रहे हो, तुम बाप से सारे ज्ञान को हप कर लेते हो। सारा ज्ञान जब तुम में आ जाएगा तब फिर तुम प्रारब्ध पाएंगे। फिर रक्षाबंधन का आध्यात्मिक रहस्य समझाते हुए कहा कि राखी बांधना अर्थात बाप से प्रतिज्ञा की जाती है, मीठे बाबा, बेहद के बाबा, आधा कल्प हम भक्तों ने आपको याद किया, अब आप आए हो वैकुंठ का मालिक बनाने, इसलिए हम आपके मददगार बनेंगे। बाबा हम प्रतिज्ञा करते हैं पवित्र बन भारत को पवित्र बनाएंगे। सुनते हैं बाबा के Aaj Ke Mahavaky को विस्तार से। आज बाबा कहे, मीठे बच्चे, माया की पीड़ा से बचने के लिए बाप की शरण में आ जाओ। ईश्वर की शरण में आने से 21 जन्म के लिए माया के बंधन से छूट जाएंगे। आज मुरली से प्रश्न है, तुम बच्चे किस पुरुषार्थ से मंदिर लायक पूजनीय बन जाते हो? उत्तर में बाबा ने कहा, मंदिर लायक पूजनीय बनने के लिए भूतों से बचने का पुरुषार्थ करो। कभी भी किसी भूत की प्रवेशता नहीं होनी चाहिए। जब किसी में भूत देखो अर्थात अवगुण व बुराई या विकार देखो, कोई क्रोध करता है या मोह के वश हो जाता है, तो उसे किनारा कर लो। पवित्र रहने की स्वयं से प्रतिज्ञा करो, सच्ची सच्ची राखी बांधो। आज मुरली में गीत बजा, तुम्हारे बुलाने को जी जाता है।
सारी मुरली से धारणा के लिए सार है। पहला, श्रीमत पर पतित मनुष्यों को पावन देवता बनाने की सेवा करनी है। बाप का पूरा पूरा मददगार बनना है। दूसरा, ज्ञान सागर का सारा ज्ञान हप करना है, अर्थात पूरी पूरी धारणा करनी है। बाप की याद से विकर्मों को दग्ध कर विकर्माजीत बनना है। आज बाबा ने वरदान दिया, कोई भी ड्यूटी बजाते हुए स्वयं को सेवाधारी समझ सेवा करने वाले डबल फल के अधिकारी भव। कोई भी ड्यूटी बजाते हुए स्वयं को सेवाधारी समझ सेवा करने वाले डबल फल के अधिकारी भव। स्पष्टीकरण है, कोई भी कार्य करते, दफ्तर में जाते या बिजनेस करते, सदा स्मृति रहे कि सेवा के लिए यह ड्यूटी बजा रहे हैं, सेवा के निमित्त यह कर रहा हूँ, तो सेवा आपके पास स्वतः आएंगी और जितना सेवा करेंगे उतनी खुशी बढ़ती जाएंगी। भविष्य तो जमा होगा ही, लेकिन प्रत्यक्ष फल खुशी मिलेंगी, तो डबल फल के अधिकारी बन जाएंगे। याद और सेवा में बुद्धि बिजी होंगी तो सदा ही फल खाते रहेंगे। बाबा ने सेवा में डबल फल प्राप्त करने का आधार बताया कि अपने रूटीन के कार्य व्यवहार करते हुए सदा यह स्मृति बनी रहे कि मैं निमित्त बनकर यह सेवा कर रहा हूँ, तो सेवा स्वतः ही आपके पास आएंगी और जब सेवा करेंगे तो सेवा का प्रत्यक्ष फल खुशी मिलेंगी। तो निमित्त समझने से डबल फल मिला, सेवा भी हो जाएंगी और खुशी भी मिलेंगी। आज का स्लोगन है, जो सदा खुशहाल रहते हैं वह स्वयं को और सर्व को प्रिय लगते हैं। जो सदा खुशहाल रहते हैं वह स्वयं को और सर्व को प्रिय लगते हैं। आज विशेष सूचना है, इस मास की सभी मुरलियां ईश्वरीय महावाक्य निराकार परमपिता परमात्मा शिव ने ब्रह्मा मुख कमल से अपने ब्राह्मण वत्सों अर्थात ब्रह्मा कुमार एवं ब्रह्मा कुमारियों के सन्मुख 18 जनवरी 1969 से पहले उच्चारण की थी। यह केवल ब्रह्मा कुमारी की अधिकृत टीचर बहनों द्वारा नियमित बीके विद्यार्थियों को सुनाने के लिए है। अच्छा, मीठे मीठे सिकीलधे बच्चों प्रति माता पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी माता पिता बाप दादा को भी याद प्यार, गुड मॉर्निंग और नमस्ते नमस्ते। अच्छा, ओम शांति। शुक्रिया बाबा, शुक्रिया।